Hello friends, welcome to my channel. तो आज मैं लेकर आई हूँ ज़र्दे की रेसिपी, जो कि ईद की दावत पे और शादियों में स्पेशली बनाया जाता है, बहुत टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगे तो रेसिपी को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी चावल ले लिए हैं और ये बासमती राइस है पक्का वाला। तो इसको अच्छे से हमने तीन चार पानी से धो के और आधे घंटे के लिए भिगो के रख देना है। तो इधर इतने में हमने पानी एक भगोने में रख दिया है। तो इसको हमने गैस पे रख दिया है और इसमें तीन चार छोटी हरी इलायची और तीन चार ही लौंग डाल देंगे और इसमें डाल देंगे हम साथ में फूड कलर। तो आप जिस कलर का भी zarda यहाँ पे बनाना चाहते हो चावल, उसी कलर का आप इसमें कलर डाल सकते हो। तो मैं यहाँ पे येलो कलर का बना रही हूँ, तो इसलिए मैं इसमें येलो कलर डाल रही हूँ। आप इसमें ऑरेंज कलर, ग्रीन कलर या किसी भी कलर में, जिस कलर में बनाना चाहते हो। तो यहाँ पे पानी में उबाल आ चुका था, मैंने यहाँ पे चावल डाल दिए हैं इसमें, ये देखिए। और एक बार इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। तो यहाँ पे हमें इस पानी को कोई नापना नहीं है कि कितना पानी रखना है, क्योंकि इसमें से हमें चावल बाहर निकालने हैं, पानी फेंक देना है, तो इसलिए इसका नापने की ज़रूरत नहीं है पानी को। तो यहाँ पे ये देखिए चावल देख लेते हैं। यहाँ पे हमारे हमें नाइन्टी परसेंट कुक करने हैं और दस परसेंट हमें इसमें छोड़ देने हैं, कनी छोड़नी है, खड़े छोड़ देने हैं। तो चावल हमारे यहाँ पे हो चुके हैं। अभी मैं पानी से अलग कर लेती हूँ। तो सारे चावलों को मैंने यहाँ पे पानी से अलग निकाल लिया है और अभी एक भगोने में हमने घी डाल दिया है। घी में मैंने दो लौंग और दो हरी इलायची डाल दी हैं और अभी इसमें डालेंगे हमने चीनी ले ली है। तो एक कटोरी चावल लिए मैंने, एक ही कटोरी चीनी ले लेनी है। अगर आप चाहते हो कि मीठा थोड़ा ज़्यादा कर सकते हो, कम कर सकते हो, वैसे बराबर का ही मीठा डलता है। तो चीनी डाल के हमने थोड़ी सी नीचे चीनी डाल दी थी पहले, फिर उसके ऊपर चावल डाल दिए, फिर ड्राई फ्रूट्स, फिर उसके ऊपर हमने दोबारा से चीनी की लेयर लगा दी है और फिर उसके ऊपर चावल। तो एक लेयर चीनी की, ड्राई फ्रूट्स की और एक चावल की, इस तरह से हमें इसकी तह लगा देनी है, परतें लगा देनी है। तो यहाँ पे सारी हमने इस तरह से थोड़ा सा मैंने इसके ऊपर ये देखिए मावा, नारियल, बादाम, काजू, टूटी फ्रूटी सारी चीज़ें इसके ऊपर से डाल दी हैं और अभी इसको हमने ढक दिया है। तो बीच बीच में इसे हमें चेक करते रहना है और गैस का फ्लेम हमें यहाँ पे लो रखना है। तो ये देखिए एक बार हल्के हाथ से इसको चला देते हैं, जिससे चीनी और चावल हमारे सब जगह एक साथ मिक्स हो जाएं। तो हल्का हल्का सा इसको हमें ऊपर से नीचे करना है और फिर से ढक देंगे और फिर पाँच मिनट के बाद में चेक करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे बिल्कुल नीचे से पानी हमारा खुश्क हो चुका है एकदम, चीनी का पानी बिल्कुल। तो चावल यहाँ पे हमारे zarda बन के तैयार है बिल्कुल। तो इसको प्लेट में निकाल लेते हैं और यहाँ पे भी हमने ऊपर से गार्निशिंग कर दी है नारियल, काजू, टूटी फ्रूटी और मावे के साथ में और चेरी के साथ में। सो फ्रेंड्स, आप भी इसको ईद की दावत पे बनाइए, किसी भी शादी फंक्शन, किसी भी दावत पे आप इस रेसिपी को बना सकते हो। फ्रेंड्स, अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब।